केस 3 of fund account देखो इस question में आपको दिया हुआ है price fund आपका 4 lakh रुपीज का है और आपके price award हो रहे हैं 50,000 रुपीज के donation आपको मिल भी है 72,000 रुपीज की funds कहां जाते हैं balance sheet की liability side में राइट तो सबसे पहले हैं balance sheet की liability side में लिख देंगे price fund 4 lakh रुपीज जिसमें से हम जितने के price distribute करें हैं 50,000 के वो minus करेंगे donation हमको कितने मिली 72,000 की चीक है इतना तो हम कर लेंगे इसको price fund आपने डाला 4 lakh minus जितने के आपने price distribute करें प्लस आपको जित चोटी सी चीज है आपने उस पैसे को bank में deposit करा दिया तो उस पे interest तो आएगा आपके पास तो वो interest आपकी income हो जाएगी जिससे कि आपका fund ही बढ़ेगा माली जी आपने 1 lakh rupees invest की FD करा ली और आपको next year 1 lakh की बजाए आपका पूरा FD कितने का बन गया 1 lakh 10,000 का तो वो 10,000 rupees भी जो extra आपने कमाए हैं that will be added to fund account हो ले क्योंकि वो fund की वजा से investment हुआ था तो यहाँ पर क्या किया रैसे कि fund इन लोग के पास था 4 lakh rupees का उसका फिर उन्होंने क्या क्या 9% price fund investment was 4 lakh 9% price fund investment का क्या मतलब होगा कि जो शाल के शुरू में इनके पास 4 lakh rupees का fund था उन्होंने इसको ऐसी जगा invest करा जहां से इनको 9% rate of interest earn होगा है तो यह investment तो fund तो liability में चला गया आपका प्लस आपने इसी चीज़ को invest भी किया है investment कहां जाती है asset side में तो 4 lakh rupees की आप क्या करोगे asset side में शो करोगे तो मैंने किया price fund पूरा लिखेंगे price fund investment कितना हो गया चार लाक यह शो हो गया अब देखो 9% income earn होनी चाहिए न तो अगर हम accrual system से चलें तो income and expenditure account में हम क्या बोलते हैं कि जितनी इस साल की income है चाहे वो cash में आई हो या ना आई हो वो हम को मिलनी चाहिए बट सिंस यहां पर यह जो 9% है यह हमें हमें fund से मिलेगा fund के जो भी income होगी वो fund में ही आड़ होगी तो 4,000,000 रुपीज का 9% 36,000 बनेगा 36,000 रुपे चाहे वो cash में आए चैना आए अभी नहीं आया तो कल आ जाएगा तो रहेगी वो मेरी fund की income तो मैं उसको क्या करूँगी मैं उसको fund में ही याड़ करूँगी फंड में यह दोनों calculation हम explain कर चुके थे 50 और भत्तर की यह 36,000 कहां से प्लस हुए 4,000,000 रुपे जो इस fund के invest किये थे उस पे 9% आपको interest earning तो है ही चाहे वो cash में मिला हो चाहे नहीं मिला हो इस साल की तो वो income है ही तो मैं इसको fund में आड़ करूँगी 36,000 इस calculate करके 4,000,000 अब देखो 36,000 मुझे आने चीए थे मुझे केवल 27,000 मिले हैं that means 9,000 रुपीज मुझे अभी मिलने बाकी है तो जो मेरी income अभी मुझे नहीं मिली है and the income which I have already earned but not received is my asset तो मैं इसको asset में लिख दूँगी accrued interest करके accrued interest मतला मेरा interest 36,000 बन रहा था जिसमें से मुझे केवल 27,000 मिले तो 9,000 मुझे बाद में मिलने चाहिए जो की मेरा asset बन जाएगा ठीक है plus one more concept जैसे इस इन तीनों cases में क्या हुआ था कि जैसे देखो case 2 में देखो case 2 में भी fund आपका 4,000 रुपीज का था आपके बास आपने prices award करे केवल 50 के that means you were having sufficient balance in the fund account ऐसे ही case 3rd में आपके पास price fund था 4,000,000 का आपने price award करे 50,000 पे that means you were having sufficient balance in fund मान लीजी अब मैं उल्टा गरती हूँ मान लो मेरे पास fund है कितना 4,000,000 का और मुझे price मुझे award करने है 4,000,000 के what I am saying is कि I have price fund of 4,000,000 and prices award में कितने कर रही हूँ 4,000,000 के तो सी fund कहां जाता है balance sheet में balance sheet की liability side में मैंने लिखा fund 4,000,000 balance sheet की liability side में fund मैंने लिखा सारी साड़े 4,000,000,000 का है ना हमारे पास लेकिन I am so sorry fund हमारे पास कितना है fund हमारे पास है 4,000,000 का award कितने है साड़े 4,000,000 के लेकिन इस 4,000,000 में मैं income and expenditure account के debit side में expenditure side में लिख दूँगी two price awarded 50,000 क्यूंकि मेरा fund था 4,000,000 का मैंने prices बाटे 4,000,000 के तो 4,000,000 में से मैं 4,000,000 तो माइनस कर दूँगे कि चलो 4,000,000 में से इस 4,000,000 में से मैंने 4,000,000 रुपीज तो कहां से उठा लिए fund में से उठा लिए तो मैंने उनको क्या करा fund में से माइनस कर दिया बाकी 50,000 बच गे जिसके लिए मेरे पास fund नहीं है तो उसको मैंने क्या किया income and expenditure account के expenditure side से उठा लिए ठीक है थैंक यू